जो कि सिगमा बात करने वाले कि क्या क्या कार के बिल्कुल बेस वेरेंट में और आपको बेसिक चाहिए विंडो चाहिए रिमौट सेंड लोकिन चाहिए थी अपको इसके बेस वेसी आपको उसके उफर कर भीयाती है वो सबसे जो एक्ट्रेक्टिव है उस कार का प्राइस है 6,56,000 रुपीज के एक्सवन प्राइस पर आपको वाली कार मिल जाएगी और आप 7,000 रुपीज के अंडर कोई कार देखते तो आपको इससे बैस्ट ओप्शन कोई नहीं है इतने बढ़िया डेमेंशन कि आपको कार म मिल जाएगी इंटीर प्रीमियम में बाहर से देखने में काफी बढ़िया लगती है इस प्राइस में साब को पता होगा और कार राती है से सलायरी हो गई या पिर स्विफ्ट होगी स्विट का ब्यक्स है वेंड भी इसी प्राइस पर लेकिन बलीनों भी नियू है मार्केट में जिस प्राइसे देखने में काफी बढ़िया लगती है इंटीर हो एक्षिर हो सभी बैस्ट रहने वाला इस कार में वह बेस्ट में आपको और किसी कार के टो वेंड में नहीं मिलते हैं जैसा है आटो क्राइमेट कंट्रोल एसी हो गई रेर डिफोगर हो गया कुछ ऐसे आपको बेस वेंट सो ओफर कर रहा है जो कि काफी बढ़िया बात है आपको और फीजर चाहिए सब को तसकीन एंफट में सिस्टम चाहिए या फिर और एक्टर चाहिए तो आप इसके अपर एक डेल्टा वेंड के साथ जा सकते हैं बच्छो डेल्टा वेंड है वह 84,000 लु फ्रेंड में आपको प्रोजेक्ट है, हैड लैंस मिल जाएंगे, जो कि हैलोजिन में रहने वाले हैं, वो इंडिकेटर में हो गया बल्व, और यह रही ग्रिल स्कार की ब्लैक कलर में रहेगा, अब इसके डल्टा वेंड के साइज जानगा, अब उसमें क्रोम लाइन मिल कार के फेंडर पे, और यह रास कार का ओवार भी हम जो कि ब्लैक कलर रहेगा, डॉर हैंडल भी ब्लैक कलर के हो गए, उर यह से कुछ तरह का रखता है, इंटेरे स्कार का डूल कलर में रहेगा, जब इंटेरे में चलूँगा तो आपको सभी फीचर दिखा दूँगा, वो इंटेना, रेड़, स्पोईलर, हाई मां डिश्टो ब्लैंप, डिफोकल दिया जाएगा, आपको इसके बेज सेरेंट से, और यह रिसकी एले टेल लाइट, इंडिकेटर बैकलाइट हो गया, बल्व, बलीनों की बैसिंग, सुदू की का लोगो, उनी से आपको रिफ्लेक् इंटेन्ट होने के बाद भी आपको इसमें प्रोजेक्टर हेल्डेंस मिल जाएंगे, एले टेल लाइट मिल जाएगी, डिफोगर, रेमोट सेंटर लोकिंग, जैसे फीजस आपको इसके एक्सरे से मिल जाते हो, इंटियर में आपको काफी बढ़िया, फीजस दिये गए है आपके city का नाम, मैं आपको on road price बता दूँगा, तो इस कार में आपको बन पाएंट टू लीटर का series engine मिल जाएगा, जो कि प्रेड्यूस करता है 88 BHP की पावर, बंडे 13 अनम का टोर, चलिए फिर में आपको इसकार के interior में, और यह रहा interior का जैसे आपको dual कलर में रहने वाला आपको dual कलर में दिया जाएगा, black and blue कलर के combination में, दोर उपना होगे ब्लैक कलर का, चारो प्रवप बिंडो के दिया जाएगा, आपको यहां पर control, sloak, unlock के लिए, soft touch हो गया, बाटर विंडो बेंडो हो गया, बाटर बंडो बेंडो बिंडो हो गई, बाटर विंडो के space, ब् कि इसका base variant है जब आप इसके एंफोटेमेंस सिस्टम की साइट देखेंगे तो आपको यहाँ पर कोई एंफोटेमेंस सिस्टम नहीं मिलता है तो फिर आपको लग जाएगा कि यह बेस वेरेंट है पर लेकिन जब आप नीचे की साइट देखेंगे तो आपको इसमें auto climate control AC मिल पर यहाँ बात है और यह रस का steering wheel इस पर आपको कोई steering moderate control नहीं मिलता है क्योंकि इसमा को कोई वेंफोटेमेंस सिस्टम नहीं मिलता है SRS airway की basing मिल जाएगी आपको यहाँ पर सोजी का logo है circular में किरोम दिया गया है और यह रस का instrument cluster यहाँ पर आपको speedometer मिल जाएगा और आर्पियम मीटर यहाँ पर है बीच में छोड़े size की मिल जाएगी आपको एक MID जिसमा आपको इसके fuel का क्या mileage दे रही है आपकी car वो आपको मिल जाएगा और यहाँ पर आपको stick मिल जाएगी ORAIRUS का driver side AC vent यहाँ पर silver finish कारवन finish यहाँ पर मिल जाएगी आपको ORAIRUS का center console Enfotainment system आपको इसके base vent में देखने के नहीं मिलता है नीचे की side हर्याइड राइट का button दो AC vents यहाँ पर दिये गए है और silver finish मिल जाएगी आपको यहाँ पर dual theme मिल जाएगी आपको इसके dashboard में auto climate control AC है यहाँ पर 12 board का power socket, 2 का folder आपको यहाँ पर देखने के नहीं मिलेगा कारवन फिनिस मिल जाएगी आपको यहाँ पर जैसे के आप देख सकते हैं हैंड ब्रेक और फिर कुछ तरह का लगता है dashboard इस कार का ORAIRUS कार का sun visor benady mirror आपको इसमें नहीं मिलेगा IRBM manually dnet adjustment कर सकते हैं आप इसमें ORAIRUS का core driver side का sun visor benady mirror आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा grab handle हो गया cabin lamp halogen में यहाँ पर आपको कोई भी cabin lamp देखने के नहीं मिलता है middle में ही मिल जाएगा आपको यहाँ पर front में आपको adjustable headrest मिल जाते हैं इस कार में वो fabric seats दी गई हैं यहाँ पर ORAIRUS का core driver side door dual color में है power window door ओपना black color बाटर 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 गले space जो कमें आपको आपको दिखा दिया है इस कार की rear seat पर चल कर दिखा देता हूं फिर कितना space आपको बावपर मिल जाएगा driver seat को अपनी height के साब सेड़ेस कर लेता हूं फिर आपको idea हो जाएगा वहां मिल जाता है तो मेरी height 6ft है इस तो जाता आपको driver seat को height के साब से adjust करने के बाद काफी बढ़िया लेग रूम मिल जाएगा आपको और यह इसी वैट्स नहीं मिलेंगे आपको यहाँ पर ट्वैल वोट का पावर शोकेट मिल जाएगा और बैक सीट और बैटकर कुछ इस तरह का लगता है डैश वोड इसकार का कैवी लेंक तो मैंने आपको यहाँ पर दिखाई दिया आपको इसके पेस्ट में मिल जाते हैं तो यह से आपने देखा कितना वैली फोर मनी वेरियंट और इस प्रेस लिए ग्रे कलर है काफी बैस्ट कर लगा मुझे क्योंकि इसके डोर हैंडल्स हो गए जो और यह ब्लैक है तो आपको जादा नहीं लगने वाला है कि इसका बेस इस वेरियंट है अगर आप इसका वाइट कर लेते हैं तो डोर हैंडल्स और जो और वी में वह अलग से दिखाई देंगे तो इचलिए फिर आपको इस कार की वीडियो दिखनी है फिर आप किसी और का का बोकराओं देखना है तो आप मेरे चैनल को बिजट कर सकते हैं फ्य